कई बार आप लोगों की ये शिकायत होती है कि सर हम पुलिस स्टेशन जाते हैं तो पुलिस हमारी एफआईआर दर्ज नहीं करती है और अगर वो हमारी एफआईआर दर्ज कर भी लेती है तो हमें एफआईआर की कॉपी नहीं देती। ऐसी कंडीशन में हम क्या कर सकते हैं? दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर पुलिस एफआईआर दर्ज कर लेती है तो ये आपका अधिकार है और पुलिस की ये ड्यूटी है कि वो आपको एफआईआर की कॉपी निःशुल्क देंगे, ठीक है। ये एक पब्लिक डॉक्यूमेंट होता है। इस डॉक्यूमेंट को प्राप्त करना, पुलिस एफआईआर को प्राप्त करना एक आपका प्राथमिक अधिकार होता है। दोस्तों, कई बार आपकी ये शिकायत रहती है कि हम पुलिस स्टेशन जाते हैं मगर पुलिस हमारी एफआईआर दर्ज नहीं करती है और हमें सही से ट्रीट नहीं करती है। दोस्तों देखिए, पुलिस उन्हीं मामलों में एफआईआर दर्ज करती है जो एक संदिग्ध प्रकार के अपराध होते हैं, जो कॉग्निजेबल ऑफेंस होते हैं, जैसे कि 376 का मामला, अपहरण का मामला, मर्डर का मामला। ऐसे बहुत से संदिग्ध अपराध होते हैं जिसमें किसी भी व्यक्ति को बिना वारंट के गिरफ्तार किया जा सकता है। दोस्तों, अब हम आते हैं कि आप पुलिस स्टेशन जाते हैं, पुलिस आपकी एफआईआर दर्ज कब नहीं करती है। दोस्तों, आपके पास एक सटीक जो है रीज़न होना चाहिए एफआईआर दर्ज करवाने का, और आपकी एफआईआर ज़रूर लिखी जाएगी। जो संदिग्ध अपराध होते हैं, जो कॉग्निजेबल ऑफेंस होते हैं, उसमें पुलिस एफआईआर ज़रूर लिखती है। और कभी-कभी ऐसा होता है कि आप पुलिस स्टेशन जाते हैं एफआईआर दर्ज करवाने के लिए, मगर पुलिस कोई भी एक्शन नहीं लेती है, मगर आपको लगता है कि हमारे साथ अन्याय किया जा रहा है, तो आप एक काम ये कर सकते हैं कि कोर्ट के द्वारा एफआईआर दर्ज करवा सकते हैं। आप कोर्ट में एक सौ छप्पन तीन की एप्लीकेशन लगाकर कोर्ट के द्वारा अपनी एफआईआर लिखवा सकते हैं, दर्ज करवा सकते हैं। दोस्तों, होप आपको ये बात समझ आई होगी कि अगर पुलिस हमारी एफआईआर दर्ज नहीं करती है या पुलिस हमारे को एफआईआर की कॉपी नहीं देती है तो ऐसी कंडीशन में हम क्या कर सकते हैं। दोस्तों, ऐसे बहुत से अधिकार हैं जो हमको पता होना ज़रूरी है। डिस्क्रिप्शन में मैं उस वीडियो का लिंक दे देता हूं जिसमें आपको ये बताया गया है कि अगर आपको ये नॉलेज है कि आ, पुलिस के खिलाफ आपको कौन से अधिकार हैं, तो इस डिस्क्रिप्शन में मैं वीडियो का लिंक दे रहा हूं। इस वीडियो को देखिए, आपको ऐसे 10 अधिकार मिलेंगे, उससे नॉलेज मिलेगी कि हम हमारे क्या अधिकार है, हमारे क्या फंडामेंटल राइट्स है, हमारी क्या ड्यूटीज़ है। तो होप दोस्तों आपको ये बात समझ आई होगी। और देखिए दोस्तों, अगर आप पुलिस स्टेशन जाते हैं एफआईआर दर्ज करवाने के लिए तो आपको हमेशा ये ध्यान रखना चाहिए कि आप लिखित में एफआईआर करवाएं।
अगर आपको एफआईआर दर्ज करवानी है पुलिस स्टेशन जाके तो आप उसको एक पेपर में लिख लीजिए। उस पेपर में लिखने के बाद आप उसकी फ़ोटोकॉपी करवा लीजिए और ओरिजिनल पुलिस स्टेशन में दे दीजिए और फ़ोटोकॉपी में आप पुलिस स्टेशन की मोहर और डायरी नंबर ज़रूर लिखवा लें। वो आपकी एक वैलिड एफआईआर मानी जाती है। और अगर आपको कोई कोर्ट केस कर, करना है तो उस ओरिजिनल जो आपने स्टैंप लगवाई है उस एफआईआर की कॉपी विद डायरी नंबर आप उसको कोर्ट केस में लगा सकते हैं। ये एक बहुत ही अच्छा एविडेंस होता है आपके फेवर में। दोस्तों होप आशा करता हूँ कि आपको एफआईआर के रिगार्डिंग मेरी बात समझ आई होगी। अगर आप पुलिस स्टेशन जाते हैं एफआईआर दर्ज कराने के लिए, अगर पुलिस वाले आपकी एफआईआर दर्ज नहीं करते हैं तो आप एक सौ छप्पन तीन की एप्लीकेशन कोर्ट में लगाकर एफआईआर दर्ज करवा सकते हैं। कोर्ट के द्वारा पुलिस स्टेशन को जो एसएचओ वगैरह होते हैं उनको ये इन्फो उनको ये ऑर्डर दिया जाता है कि इस मामले में उनसे ये पूछा जाता है कि इस मामले में अभी तक एफआईआर दर्ज क्यों नहीं की गई है, तो उनको कोर्ट पे जवाब देना पड़ता है। तो होप दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक ज़रूर कर देना और जो भी चैनल में नए हैं please do subscribe my channel ऐसी ही बहुत ही अच्छी बेसिक लीगल इन्फॉर्मेशन देखने के लिए। मिलते हैं बहुत ही अच्छी लीगल इन्फॉर्मेशन के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नमस्कार, जय हिंद।